या बात मीचे प्रयोज़ काहे अर्मान इंटर्प्राइजेज ताज कॉंप्लेक्स बेस्मेंट मक्का मस्जीद समोर विजापुर बेस सोलापुर हेलो ममी बोलो डैडी मेरे कैसे है आपा बाजी भैया मतनक घर में साए कैसे है इसलाम धर्म के पैगंबर हजरत मुस्तफा सहाब की पैदाईश के मौके पर पूरी दुनिया जश्न इदे मिलादुनिविक का त्योवार मनाती है कहा जाता है कि पैगंबर सहाब का जन्म बुराईयों को रोपने के लिए हुआ था खास करके पैगंबर सहाब की पैदाईश के पहले अरब में जिस घर में बच्ची पैदा होती थी उसे जिन्दा दफन किया जाता था इतना ही नहीं बलकि जिस परिवार में लड़की पैदा होती थी उस परिवार से पुरा शहर मोहला बायकॉट कर लेता था और उसी को खत्म करने के लिए पैगंबर सहाब पैदा हुए थे 16 सितंबर को पूरे देश में जश्न इदे मिलादुनिवी यानी पैगंबर सहाब की पैदाईश का दिन था उसी को देखते होए सकीना तालिम ने ड्रामा कॉम्पुटुशन आयुजित किया था इस ड्रामा कॉम्पुटुशन में बंदुक वाले सर्खे ड्रामे ने सब को रूला दिया है ड्रामा कुछ इस तरह था कि एक मा अपनी लड़की का जन्म से पहले अवोशन करवाती है कहा जाता है कि इसलाम धर्मे में मौट के बाद भी सर्ग और नरक की जिन्दगी होती है जिसे इसलाम धर्मे में जन्नत कहा जाता है जिस लड़की का अवोशन किया गया था वह जन्नत में चली जाती है और जन्नत जाकर अपनी मा को कॉल करती है ए मा, दुनिया कैसी लगती है मा, सोना, जगना, उटना, बैटना, खाना, पीना, कैसे लगता है मा, हेलो बोलो ममी, कैसा लगता है ममी, क्या तुम पपा, बाजी, भाई भी की गर्धन काटने वाली हो क्या, मैं अगर इस दुनिया में रहती तो कौन सी आफ़त आती है मा तु प्पर मैं पपा के सीने से लगती साथ में भैया के साथ रहती तुमसे लोरी सुनते सुनते तुम्हारी गोधी में मैं सो जाती बड़े होकर अबसर बन जाती आपको और पिताजी को एरो प्लेन में बिठाती इस तरह के सवाल जन्नत में जाकर बच्ची मा को कॉल के जरीए कह रही है इस ड्रामा का उदेश बश यही है कि जो लोग लड़कियों का अवोशन करवाते हैं उनको नींद से जगाना है इसलाम इसकी इजाज़त कभी भी नहीं देता कि लड़की का अवोशन करवाए साथ ही साथ यह गैर कानूनी भी है और इसी को समझने के लिए यह ड्रामा शोलापुर में आयोजीत किया गया था जिसने भी इस ड्रामा को देखा उनके आँखों में आशू बहने लगे तो आईए आपको भी दिखाते है यह ड्रामा का यह वीडियो इस ड्रामे का जाइजा लिया है हमारे पत्रकार गफुर सौदागर और पत्रकार मैनो दिन नदाफ इनोंने लेकिन तुम यानती है हेलो अमी बोलो डैडी मेरे कैसे है आपका बाजी भैया मनना घर में सारे कैसे है दुनिया कैसी लगते है सोना जगना हसना रोना ये सब कैसा लगता है ये सब कैसा लगता है बोलो अमी क्या तुम बैया की आखों में काटा कोई चबोती हो क्या तुम आपका बाजी की भी करदन काटने वाली हो क्या तुम अपने मुन्ने का सर पथर से अब कुछ लोगी क्या तुम अपने जिगर को खुझी अपने हैटों काटोगी वरना मेरे साथ ही तुमने क्यों ऐसा बरताओ किया हेलो मम्मी जिस्ट अपना मैं खुद लाती और करसा थोड़े खाती जिस मालक ने तुमको दिया था सबको दिया था वो मुझको भी दे देता हेलो हेलो बोलो मम्मी मैं दुन्या में चंटी में रहती कौन से आफ़त तुम पर आती तेड़ी के सीनी से लगती साथ में भईया के भी रहती बुन्या के संबोलती अस्ती आप आबाजी से भी मिलती तुम से लोरी सुनते सुनते गोधी में ही सोजाती लेकिन तुमने मुझसे मेरा जीने काह कची लिया पेट में अपने तुने मुझको बोलो कैसे खतल किया चाकू छिंता नस्तर काटा मेरे बदन में गोधिया मुझको तुमने हाँ मुझको तुमने मुझको तुमने टुकडे टुकडे परवाया रेशा रेशा चितु आया खूम में मुझको नेल लाया और कटर में पिकवाया प्यारी ममी अच्ची ममी ये तो बोलो दुनिया जिसको कहते हैं जिसने इंसां बसते हैं वहां पे कुटे बिले को भी कैसे करते देखा है ममी में जन्नत में खुशू लेकिं याद तुमारी आती है ये बतलाओ क्या तुमको भी मेरी आद सताती है ये बतलाओ क्या तुमको भी मेरी आद सताती है तुमने कब मेरा कोई नाम करती जो तुमको में यादा थी धिरी ममी मुझसे मीने एक दिन तुमने इस जन्नत में आ जाना लेकिन ममी मेरा मालिक मेरा आखा तुमसे जब ये पूछेगा जर्मो क्या था जिसके मिदले तुमने मेरा खून किया जर्मो क्या था जिसके बदले तुमने मेरा खून किया बोलो ममी क्या बोलोगी खालिक मालिक अल्ला से सोचो ममी कुछ को सोचो जल्दी सोचो जल्दी सोचो वर ना मुझसे जन्नत में तुम मिलने कैसे आओगी मिलने कैसे आओगी हलो हलो ममी हलो हलो सोलापूर शहरात विविद प्रकार चे अत्तर परफ्यूम मसाजर, हेर ड्राइ, इंपोर्टेंट गौगल, इंपोर्टेंट वाच, नवीन ग्याजेट मिलना चे एक मेवत मिकान आर्मान इंटर्प्राइजेज, आमसा पता, ताज कॉंप्लेक्स बेस्मेंट, मक्का मस्जित समोर, विजापूरवेश, सोलापूर, प्रोप्रेटर, ड्. महसिन बागवान, कॉंटेक्ट 9922 559711